वीडियो के अंत में आफ सभी की आंकें फटी की फटी रहने वाली हैं क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं इस संसार की सबसे खतरनाक मसीनों के वारे में यानि इस संसार की सबसे अधे खतरनाक दस मोस्ट पॉपुलर मसीनों के वारे में तो जी हाँ गास बने रही है मेरी इस वीडियो में क्योंकि आज हम इसी के वारे में चर्चा करने वाले हैं उससे पहले अगर आप ने भी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब जिससे कि आप आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन पा सकते हैं सबसे पहले तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की इस वीडियो को नमबर 10 जी हाँ इस नमबर 10 पर आती है ट्री कटिंग मसीन जी हाँ यह एक ऐसी मसीन है जो कुछी समय में सैकडों की संख्या में पेड़ों को काड़ सकती है वह उन्हें एक समान दूरी में चार्ट भी सकती है तदा इस मसीन में पत्तों को साफ करने के लिए एक बिसेस प अपना कारे कैसे कैसे कर रही है अगार नमबर 9 नमबर 9 पर आती है आपकी नासा क्रावल यह एक बहुत सक्तिसाली मशीनों की श्रेणे में नौवे नमबर पर आती है इस मशीन के द्वारा अंत्रिक्ष मिशन को अंजाम दिया जाता है 2500 टन के बजन से लेकर लगवग 9000 टन के बजन को यह मशीन असानी से ले जा सकती है इस मशीन में दो इंजन है जिनकी पावर 2700 HP है के लगवग में है इस मशीन पर रॉकेट लाउंच के जाते हैं जिसे नासा ने हायर किया है वा नासा अपने मिशन को सक्सेसफुली लाउंच करने के लिए इस मशीन का प्रियोग करता है नमबर एर्थ जी हाँ गाइस नमबर एर्थ पे जो मशीन आती है उस मशीन का नाम है मेमो एट SPMT इस मचीन के द्वारा हम घरों को बनाते हैं इस मचीन के द्वारा कंस्ट्रक्शन का कार्रे क्या जाता है इस मचीन में इतनी सक्ती होती है कि यह मचीन चार मंजिल इमारतों को ले जा सकती है जी हाँ गाइस यह मसीन चार मंजिल इमारतों को ले जा सकती है ज़र अब गौर से देखी यह अपना कारे कैसे कैसे करती है नमबर सेवन पर आती है SK-3 500D यह एक जपानी क्रेन है इस क्रेन का नाम ग्रीज वर्ड रिकॉर्ड की बुक में भी देखने को मिलता है इस मसीन द्वारा उची उची विल्डिंगों को तोड़ने का कारे गयाता है यह मसीन 230 फिट तक की इमारतों को अपने पंजू के द्वारा तोड़ सकती है इस मसीन के द्वारा सुरंगों को खोदा जाता है आपने बहुत सी वीडियो में इसके थमनेल भी देखिए होंगे वह कूड़ा करकड़ वहां निकालने के लिए इस मसीन में एक विश्यस प्रकार के टेक्नलोजी का प्रियोग के गया है इस मसीन की केमत 80 मिलियन डॉलर है इस मसीन के द्वारा कई किलोमेटर तक कि शुरंगों को खुछी समय में खोदा जा सकता है जरा गौर से देखिए अपना कारे कैसे कैसे करती है वह इसमें कैसी कैसी टेक्नलोजी का प्रियोग के गया है बारे की से जरा इस वीडियो को देखिए जरा ध्यान पूरवा कि बारे को देखिए लगा झार आच मैं और उल ठाछें अपन.. अगलसे कि वालक सरे एाचो को देखिए लग्जा बालक साना इसमे खज़ है कि श分 ép cią is justना तक करता ह Ball dangerous बार बाम पन might wept दो जी हां गाइस नमबर फाइब पर जो मशीन आती है उसका नाम है SLJ 900 जैसा कि हम जानते हैं कि चाइनिज गौर्णमेंट हर कीज में सुपर फास्ट है वहीं SLJ 900 जो मसीन है उसे VWMC के द्वारा बनाया गया है इसका आकार बहुत बड़ा है वह इसके बजन की अगर हम बात करें तो वह 580 टन और साथ ही 300 फुट की लंबाई और 4 फोट की चोड़ाई है यह मसीन बनी है ब्रिज कंस्ट्रक्शन के कारे को तेजी से करने के लिए व आम तोर पर जो इसका कारे है वह ब्रिज को बनाने का है जी हाँ गाइस ध्यान से देखिए अपना कारे कैसे कर रही है तो गाइस नम्मर फोर पर जो मसीन आती है उस मसीन का नाम है है ट्रक स्पैड जी हाँ ट्रक स्पैड तो भाइओ इस मसीन के दोरा बड़े बड़े पेलों को बिना किसी नुकसानसे on the एक हिस तान से दूसरे इस तान पर फिट कर आदा है वाके में इसमसीन का कारे काफिर ला जबाब है तथा जहां पर भी हमें पेड़ को लगाना है पहले उस जग्या की मिट्टी को हटा लिया जाता है और बाद में वहां पर पेड़ को लगाए जाता है जरा ध्यान से देखिए अपना कारिक कैसे कैसे कर देखिए तो बाइस नमर थ्री पर जो हमारी मसीन आती है उसका नाम है कार स्क्रैपिंग जी हां कार स्क्रैपिंग वाकई में यह बहुत खतरनाक प्रोसेस है इस प्रोसेस में खराब पड़ी गाड़ियों को डेस्ट्राइड करने के लिए हैड्रोलिक चैंबर में डाला जाता है फिर इन पर एक हैड्रोलिक प्रेसर एपलाई किया जाता है प्रेसर इतना खतरनाक होता है कि यह गाड़िया अपने रियल साइज से 10 गुना तक कम हो जाती है जी हाँ गाई ध्यान से देखे ज़रा कैसे धज्या उड़ा दिती है यह मशीन कारों की नंबर सेकेंड नंबर सेकेंड पर जो आता है वो है कैटलर पिलर 797 ट्रक कैटलर पिलर 797 दुनिया के सबसे खतरनाक ट्रकों में गिना जाता है यह ट्रक 373 टन तक का बजन ले जाने में सक्सम है जो किसी भी ट्रक से बहुत ज़्यादा है यह ट्रक बड़े मायनों में किया जाने वाला क्रिक्शन का कार्रे वह खनन के कार्यों के लिए इसका प्रियोग किया जाता है इस ट्रक की उचाई की अगर हम बात करें तो 7.6 मीटर तता चुडाई की अगर हम बात करें तो 14.5 मीटर है इस ट्रक की केमा 36 करोड रुपे है इसकी एक टायर क्या मूल लिया है 2 करोड रुपे है इसका निर्मान अमेरिका ने किया है जी हां गायस इसका निर्मान जो है वो अमेरिका ने किया है जर्मन कंपनी के द्वारा बनाए गई एक बूद्खनकमसीन है इस मीचिन का कुल वजन 13,510 है इस मसीन को बनाने के 5 साल लगे वा इसे असेंबल करने यानि इसको जोडने में भी 5 साल का वक्त लगा है यानि इसको पूरा बनाने के लिए 10 साल का वक्त लगा है इसकी कुल लागत के अगर हम बात करें तो वो 650 करोड रुपे है तथा आपकी जाने कारी के लिए मैं बता दूँ कि इसका अफग्रेड वर्जन आ चुका है जिसका नाम है बगर 293 जो कि मार्केट में इस वक्त उपलब्द है आपके जानकर यह थोड़ी है राने होगी लेकिन यह हमारी इंडिया में नहीं है यह विडियो की मसीने है तो वाइस आपको कैसी लेगी मेरी यह से माइडी से ही यानि डीपकेट दिन के नाम से सीम आइडी जाकर हमें फॉलो कर लेगी